Hello student, how are you? Student, today see the topic human brain. आप लोग जानते हैं कितना इंपॉर्टेंट है Human Brain के बारे में जानना और पता भी होना चाहिए हम सबको कि हमारे जो बॉडी का एक ऑर्गन है जो ब्रेन, उसके बारे में ये फंक्शन करता कैसे है, ये काम कैसे करता है। ठीक है, आप देख सकते हैं आपको एक इमेज यहाँ पर दिखाई दे रही है। ठीक है, ये आप बाहर की जो लाइन देख रहे हैं, ये देखिए आप इस तरीके से। ठीक है, ये आपकी क्रेनियन स्कल है, इसको स्कल कहा जाता है। ठीक है, क्रेनियन इसको कहते हैं स्कल। ओके, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये आपका मिड ब्रेन है, बीच में इसको क्या कहते हैं, मिड ब्रेन। ये आपका सेरिब्रम है, इस तरीके से देख रहे हैं ना, ये आपके सारे पार्ट्स होते हैं ब्रेन के अंदर, इसको आप सेरिब्रम कहते हैं। क्या कहते हैं, सेरिब्रम। ओके, तो यहाँ पर देखिए आप, ये स्पाइनल कॉर्ड होती है, स्पाइनल कॉर्ड होती है, इसको स्पाइनल कॉर्ड कहा जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए ये आपका हिंड ब्रेन होता है, H I N D hind brain. इसके थ्री पार्ट्स होते हैं, पहला होगा पॉन्स, मेडुला, सेरिब्रम। अब सेरिब्रम स्पेलिंग होती है, सेरिब्रम ही होता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए fore brain, F O R E brain, इसके आपके देखिए यहाँ से यहाँ तक पूरा ये फोर ब्रेन होता है स्टूडेंट्स। तो इसमें आप पिट्यूटरी ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड्स आपकी हो गई, हिंड ब्रेन हो गया आपका, ये यहाँ पर पूरा ब्रेन होता है। ये पार्ट्स का ये हाँ, ये फंक्शन करते कैसे हैं स्टूडेंट, ये फंक्शन करते कैसे हैं, ये हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। So come to the point, हम देखते हैं student, human brain it's a really important, हमें पता भी होना चाहिए कि एक Human Brain क्या होता है स्टूडेंट। ठीक है, हम लोगों को पता होना चाहिए क्लियर कि ये ब्रेन क्या होता है, ये फंक्शन कैसे करता है। ठीक है ना, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं इनके क्या क्या फीचर्स होते हैं, उनके फंक्शन जो कंपोनेंट्स हैं ऑफ the, कह सकते हो आप कंपोनेंट्स, कंपोनेंट्स ऑफ ब्रेन, इसके कंपोनेंट्स, ब्रेन के कंपोनेंट्स। तो उसमें से आपका मैं पहला जो बताना चाह रहा हूं वो आपका फोर ब्रेन। क्या? फोर ब्रेन। ठीक है ना स्टूडेंट, फोर ब्रेन ये क्या होता है, फोर ब्रेन क्या होता है? Actually it has regions which receive sensory impulses from the various receptors, है ना, based upon information and information stored, stored in the brain. ये जो भी इंफॉर्मेशन रिसीव करता है, जो रिसेप्टर्स होते हैं इसके अंदर, वो यहाँ पर, अ, ब्रेन के अंदर स्टोर करने, स्टोर करके रखता है। It makes a decision, How to respond, ये डिसीजन लेने में सक्षम होता है कि how to respond, कि it means किसी ने कुछ बोला है आपको, आपको तो उसको रिस्पॉन्ड कैसे करना है, ये भी डिसीजन लेने में सक्षम होता है। And the information is passed on the motor area which controls movement of voluntary muscles such as our leg muscles. ठीक है, you can see the first point like it, यानी, uh, second is this, यानी it is the site of intelligence and judgment. Second is intelligence, intelligence and judgment. Okay, uh, you can see, uh, like this, this it's a point. And second point, uh, third point is this, and it control, uh, intellect, intellect, ठीक है ना, it control क्या करता है, it control, controls intellect, speech language, speech language. Okay, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, ये कंपोनेंट्स ऑफ ब्रेन के हैं आपके। फोर ब्रेन हो गई, इसमें आपको मैंने फर्स्ट आपको पॉइंट बता दिया। सेकंड पॉइंट इंटेलिजेंट जजमेंट हो गई, इट कंट्रोल्स आप इंटेलेक्ट, स्पीच लैंग्वेज हो गई आपकी, ठीक है ना, हंगर हो गई, स्पाइनल सेंसेस हो गई, है ना, हंगर, हंगर कह सकते हो आप, H U N G E R, ठीक है, और आपका एंड स्पाइनल, स्पाइनल, ठीक है ना, सेंसेस, ठीक है। मैं अब आपसे बात करना चाहता हूं यहाँ पर, देखिए सेकंड पॉइंट आपका मिड ब्रेन, किस पे, मिड ब्रेन। मिड ब्रेन क्या होता है, अभी मैंने आपको दिखाया था वहां पर। एक्चुअली मिड ब्रेन का काम क्या होता है, mid brain it controls, it controls क्या कंट्रोल करता है, the reflex, the reflex action. Reflex action आपको पता ही होता है, just respond, okay, just like हम, अ, को-, कोई कैंडल, अ, बर्न हो रही है उसके पास अपने हैंड्स को लेके जाते हैं तो we feel like touch, अ, कि, अ, क्या हमें हीट टच, अ, फील होगा कि हमें बहुत हीट लग रही है, ठीक है, हॉट लग रही है, वो हीट लग रही है, तो तुरंत respond, it means back our hands, that's the, है ना। सो नेक्स्ट यानी it control the reflex action of sight, such of sight, sight S I G S T बोल सकते हैं आप, ठीक है ना, such as the change in the size, in the size of the pupil, okay, and also hearing, ऑल्सो हियरिंग, ठीक है ना। अब मैं नेक्स्ट आपके थर्ड पॉइंट पे बात करना चाहूंगा। यहाँ पे हिंड ब्रेन, हिंड ब्रेन क्या होता है, ठीक है, तो ये पता होना चाहिए हम सबको इसके अंदर क्या क्या होता है हिंड ब्रेन के अंदर। पहला आपका हो गया यहाँ पर कंसिस्ट ऑफ, यहाँ पर, अ, सेरिबुलम, ठीक है ना, ये सेरिबुलम पार्ट्स होता है। दूसरा आपका, अ, पॉन्स हो गया, ठीक है ना, फिर मेडुला, ठीक है, इसको मेडुला कहते हैं। ये आपके हिंड ब्रेन में आपके तो पहला सेरिब्रम हो, सेरिबुलम हो गया, है ना, पॉन्स हो गया एंड मेडुला हो गया आपका। अब मैं यहाँ पर आपको समझाना चाहता हूँ कि ये, ये जो है आपका सेरिबुलम, ये क्या होता क्या है, इस सेरिबुलम क्या होता है एक्चुअली, ये पॉइंट सेरिबुलम, ठीक है ना, डबल एल यू एम है, सेरिबुलम होता क्या है मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, ठीक है। देखिए सेरिबुलम क्या होता है और इसके फंक्शन क्या होते हैं, कैसे फंक्शन करता है। मैं सबसे पहले फंक्शन की बात करूंगा, इसमें फंक्शंस कैसे फंक्शन करता है। ये cerebellum help the maintaining the posture and balance of the body. ये क्या करता है, मेंटेनिंग पोस्चर, ठीक है ना, मेंटेनिंग पोस्चर एंड बैलेंस। किसको बैलेंस करता है, of the body, of the body. ये पोस्चर को, पोस्चर को मेंटेन करता है और एंड बैलेंस बॉडी को, बॉडी को बैलेंस करता है, मेंटेन करके रखता है। जस्ट लाइक आप, आ, कि आपने कुछ लेफ्ट राइट या घूमना फिरना या जो भी एक्सेट्रा एक्सेट्रा आप करते हैं, ये सब इसका फंक्शन सेरिबुलम का काम होता है, ठीक है। ये पोस्चर को मान लीजिए कहीं पर खड़े हुए आप गिर क्यों नहीं रहे हैं, ठीक है, या फिर आप चल क्यों रहे हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सब काम सेरिबुलम का होता है। किसका काम होता है, सेरिबुलम, ओके। तो मैं यहाँ पर दूसरा आपको बताना चाहता हूँ, it coordinate smooth body movement such as walking, dancing, riding, bicycle, ठीक है ना। ये दूसरा आप, uh, इसमें आप चलना है ना, वॉकिंग हो गया आपको, आपका डांसिंग हो गया, ठीक है ना, राइडिंग आ बाईसाइकिल एक्सेट्रा, ओके ना। ये बाईसाइकिल वगैरह ये सब काम इसका किसका फंक-, किसका काम होता है, ये सब इसका सेरिबुलम का होता है। किसका होता है, सेरिबुलम का। मान लीजिए आप डांस कर रहे हैं, वॉकिंग है, बाईसाइकिल आप चला रहे हैं, ठीक है ना, ये सब किसका काम होता है, सेरिबुलम का काम होता है। ये सब मेंटेन करके रखता है सेरिबुलम इसको, ठीक है। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट, नेक्स्ट मैं आपको, अ, पॉन्स के बारे में बताना चाह रहा हूं। पॉन्स, ठीक है, ये क्या फंक्शन, इसके सबसे पहले फंक्शन की बात करूंगा मैं आपसे, है ना। They take Part in regulating respiration, respiration, ठीक है ना। ये सिर्फ ये पोन्स क्या काम करता है रेस्पिरेशन में, किसमें, रेस्पिरेशन। अब आपको थर्ड पॉइंट मैं आपको बताना चाह रहा हूं, मेडुला, ठीक है ना। इसके क्या फंक्शंस होते हैं भाई, देखिए पता होना जरूरी है। मेडुला काम क्या करता है। अभी आपने फिगर की इमेज देखी है, बट मेडुला फंक्शन क्या फंक्शन होता है। मेडुला कंट्रोल्स क्या करता है, इन, इनवॉलेंट्री एक्शन। क्या करता है, involuntary action, involuntary actions, okay. Such as, जैसे सच एज हार्ट हो गया, हार्ट हो गया, हार्ट बीट कह सकते हो आप, heart beat, yes heart, heart beat, heart beat आपकी ब्रीथिंग, क्या ना, हार्ट बीट हो गई, ब्रीथिंग हो गई आपकी, ब्लड प्रेशर हो गया, ब्लड प्रेशर यानी बीपी, बीपी, ठीक है ना, बीपी हो गया आपका, ठीक है। ये, ये सारे मूवमेंट्स ऑफ एलिमेंट्री कैनल्स होते हैं। तो इसमें अगर सेकंड पॉइंट की बात करूं, it is also controlling the centre of reflexes such as, uh, swallowing यानी कफिंग, कफिंग हो गई यहाँ पर, ठीक है ना, G H I N G coughing हो गई और स्नीजिंग हो गई, ये सब ये क्या आता है, इस, ये भी आपका मेडुला, मेडुला में ही आता है। ये भी, ये फंक्शन किसका होता है, ये भी मेडुला का ही फंक्शन होता है, कफिंग, स्नीजिंग एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये जो मैंने आपको बताया सारे फंक्शन थे, ये आपके, अ, ब्रेन के जो पार्ट्स हैं उनके क्या क्या फंक्शन है, क्या कौन सा, अ, पार्ट्स के क्या फंक्शन करता है, काम क्या होता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके जानने के लिए, ठीक है। तो स्टूडेंट ठीक है, थैंक यू वेरी मच।